घर के बाहर चारपाई पर मासूम नाती संग सोए अधेड़ की बांका से गला रेत कर हत्या, दामाद समेत दो के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज। बांका व चाकू घर से 500 मीटर दूर बरामद, पुत्री का अपने पति से चल रहा था विवाद। स्थानीय पुलिस ने ससुराल के थाना पर शिकायत को कहकर रफा दफा किया था मामला। आजमगढ़ जनपद में एक दिल दहलाने वाली घटना घट गई। बरदह थाना क्षेत्र के उदियांवा गांव में बीती आधी रात के बाद चारपाई पर घर के बाहर सोए 55 वर्षीय उदयराज राजभर पुत्र स्वर्गीय समई की बांका से गला रेत कर हत्या कर दी गई। राम उदय अपने पांच वर्षीय नाती सागर निवासी जौनपुर के साथ चारपाई पर सोया था। आधी रात के बाद जब सोते समय ही उदयराज पर हमला हुआ। उदयराज छटपटाने लगा और जूझने लगा। इसमें वह गिर गया। खून के छींटे नाती पर भी पड़े। आवाज सुनकर नाती जग गया और शोर मचाने लगा। हमलावर नाती को छोड़कर मौके से भाग गए। वहीं सूचना के बाद थोड़ी देर में ही पुलिस मौके पहुंची। शव को अपने कब्जे में लेकर थाने पर पहुंच गई। सुबह पुलिस ने मृतक के भाई छविराज की तहरीर पर मृतक के दामाद महेंद्र राजभर पुत्र स्वर्गीय रामजतन व रंगीले राजभर निवासी कोहड़ा थाना पवई के खिलाफ हत्या का मुकदमा दर्ज किया गया है। उदय राज की एक पुत्री सीमा की शादी पवई थाना क्षेत्र के कोहड़ा में महेंद्र राजभर के साथ दो वर्ष पूर्व हुई थी, लेकिन किसी कारण से विवाद हो गया था। मार्टिनगंज स्थित चितारा महमूदपुर स्थित मंदिर पर पंचायत भी कुछ दिन पहले हुई थी। बरदह थाने पर पीड़िता ने तहरीर दी थी, लेकिन पुलिस ने इसको पवई थाने का बात कर रफा दफा कर दिया था। पीड़िता का आरोप था कि उसका पति ही उसकी फोटो इंस्टाग्राम फेसबुक पर वायरल कर रहा है। इन्हीं सब विवाद के बीच हत्या हो गई। घटना को लेकर एसपी सिटी शैलेंद्र लाल का कहना है कि गुरुवार रात करीब साढ़े ग्यारह बजे बरदह थाना क्षेत्र के उदियांवा गांव में महेंद्र राजभर और रंगीला नामक युवक ने उदयराज राजभर की धारदार हथियार से हमला कर हत्या कर दी। उन्होंने बताया कि महेंद्र राजभर उदयराज का दामाद है। महेंद्र का अपनी पत्नी से विवाद चल रहा है। ससुर उदयराज ने दोनों को अलग अलग करने की बात कही और मंदिर में जाकर पैसे के लेन देन का भी समझौता हो गया था। इस बात से महेंद्र काफी नाराज था। महेंद्र ने उदय राज पर धारदार हथियार से हमला किया, जिससे उनकी मौत हो गई। इस मामले में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ अठहत्तर बटा चौबीस धारा तीन सौ दो व चौंतीस आईपीसी का दर्ज किया गया। मौके पर फोर्स तैनात है। शांति व्यवस्था कायम है। आरोपियों की गिरफ्तारी के लिए टीम गठित कर दी गई है। जल्द ही उन्हें गिरफ्तार कर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
Bite Shailendra Lal SP city.
एक हत्या हुई बरदह थाने में क्या पूरा मामला है?
रात्रि लगभग साढ़े ग्यारह बजे ग्राम उदियांवा थाना बरदह अंतर्गत पड़ता है। यहाँ पर महेंद्र राजभर व रंगीला, इन दोनों ने उदय राज, जिनकी उम्र लगभग पचास साल है, उनके ऊपर हमला किया और धारदार हथियार से और इनकी मृत्यु हो गई। महेंद्र जो है वो दामाद है उदय राजभर का। महेंद्र और उसकी पत्नी के बीच में रिश्ते खराब हो गए थे और उदय राजभर ने दोनों के संबंध अलग अलग करने की बात करी थी और मंदिर में जाके पैसे का लेन देन का भी समझौता हो गया था। इस चीज़ से क्षुब्ध होकर महेंद्र ने उदय राज पर हमला किया और इनकी मृत्यु हो गई। इस प्रकरण में मुकदमा अपराध संख्या एक सौ अठहत्तर बटा चौबीस धारा अंतर्गत तीन सौ दो व चौंतीस I P C का कायम किया गया। मौके पर फोर्स तैनात है। लॉ एंड ऑर्डर की कोई समस्या नहीं है। शीघ्र ही अभियुक्तों की गिरफ्तारी कर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
क्या नाम है आपका?
हमारा धर्मराज
कहाँ के रहने वाले हैं?
उदियांवा गाँव थाना बरदह।
थाना? क्या घटना हुई है? वो क्या रिश्ता था उनसे आपका?
वो तो हमारा भाई है तो उनकी लड़की की शादी किए थे। तो वहाँ पे तोड़ तोड़ा हो गया था दो दिन पहले। तो फ़ोन पे भी धमकी देते थे कि हम घर पे आके काट देंगे, मार देंगे। आज यही रात में आके वो गला यहीं से काट दिए पूरा।
कौन?
कोई उनका दामाद, हमारे भाई का,
क्या नाम था आपके भाई का?
उदय राज,
कितनी उम्र थी?
पचास।
परिवार में कौन कौन है?
पाँच लड़कियाँ हैं, दो लड़के उनके पास।
तो घटना दामाद ने आपकी की है।
हाँ।
ठीक।